नमस्कार, स्वागत है आपका punjab kesari में। आइए नजर डालते हैं दिन की कुछ बड़ी खबरों पर। विश्व भारती में मोदी ने दिया छात्रों को मंत्र। रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा स्थापित विश्व भारती विश्वविद्यालय की दक्षता समारोह में भाग लेने पहुंचे पीएम मोदी ने छात्रों को सफलता का मंत्र दिया। इस मौके पर पीएम मोदी ने कहा कि छात्रों को जो भी असुविधाएं हो रही हैं उसके लिए मैं माफी मांगता हूं। विश्व भारती विश्वविद्यालय के प्रांगण में मंदिर में मंत्रोच्चारण करने जैसी ऊर्जा महसूस करता हूं। मैं इस विश्वविद्यालय के कुलदीपति के नाते मेहमान की तरह नहीं। तूतीकोरनी हिंसा, सीबीआई जांच की मांग पर सोमवार को सुनवाई होगी सुप्रीम कोर्ट में। तूतीकोरनी हिंसा का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। अधिवक्ता जीएस मनी ने मांग की है कि अदालत अपनी निगरानी में हिंसा की सीबीआई जांच कराए, क्योंकि राज्य पुलिस किसी भी सूरत में जांच निष्पक्ष तरीके से नहीं होने देगी। मामले में अगली सुनवाई 28 मई को होगी। सुप्रीम कोर्ट में दायर याचिका में मांग की गई है कि तूतीकोरनी के जिला अधिकारी, पुलिस अधीक्षक व अन्य पुलिस अफसरों के खिलाफ हत्या का मामला दर्ज हो। मृतकों को 50 लाख रुपए बतौर मुआवजा मिले। गंभीर रूप से घायलों के लिए 25 लाख रुपए देने की मांग की गई है। पीएम मोदी ने झारखंड में किया सत्ताईस हजार करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास। केंद्र की सत्ता में मोदी सरकार के चार साल आज पूरे हो रहे हैं। अगले दिन पांचवें साल की शुरुआत होगी तो झारखंड में पांच बड़ी योजनाओं पर धरातल पर उतर रही होगी। शिलान्यास कार्यक्रम के साथ ही काम शुरू करने की तैयारी पहले से ही हो चुकी है। सिंदरी खाद कारखाने का पुनर्द्वार, पतरूतू में 6400 मेगावाट का super thermal power plant, Deoghar में एम्स की स्थापना, देवघर में ही एयरपोर्ट के निर्माण और विकास एवं रांची में गैस पाइपलाइन की परियोजना, वो पांच बड़ी परियोजनाएं हैं जो शिलान्यास के साथ ही तेजी से शुरू होंगी। कुछ योजनाएं तो धरातल पर महीने दो महीने से दिखने ही लगेगी। कच्चे तेल में आई नरमी, घट सकते हैं पेट्रोल और डीजल के दाम। पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों से त्रस्त आम लोग को राहत देने की पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों से त्रस्त आम लोगों को राहत देने के लिए सरकार लगातार समाधान ढूंढ रही है। इस बीच अंतर्राष्ट्रीय बाजार से अच्छी खबर आई है, जो ईंधन की बढ़ती कीमतों को राहत देने में मदद कर सकती है। शुक्रवार को ब्रेंट क्रूड चौवालीस सेंट सस्ता हो गया। इसके साथ ही अठहत्तर दशमलव पैंतीस डॉलर प्रति बैरल पर पहुंच गया। वहीं यूएस वेस्ट टेक्सास में वीटीआई क्रूड की कीमत भी नीचे आई है। तैंतीस सेंट्स की कटौती के साथ रहा सत्तर दशमलव अड़तीस डॉलर प्रति बैरल पर फिलहाल बना हुआ है। कुलगाम में सैन्य शिविर पर फिर से ग्रेनेड हमला। आतंकियों ने सेना द्वारा घोषित एक तरफा रमजान युद्ध विराम का फायदा उठाया है। अपनी गतिविधियों में तेजी लाते हुए शुक्रवार को दक्षिण कश्मीर और कुलगाम में एक, लेकिन ना सैन्य शिविर को वह नुकसान पहुंचा पाए और ना हथियार लूट पाए। फिलहाल सुरक्षा बलों ने आतंकियों को पकड़ने के लिए पूरे इलाके की घेराबंदी कर दी है और तलाशी अभियान जारी कर दिया है और तलाशी अभियान चला रखा है।
ipl 2018 का दूसरा एलिमिनेटर आज। आईपीएल के दूसरे एलिमिनेटर में शुक्रवार को सनराइजर हैदराबाद का सामना कोलकाता नाइट राइडर्स से होगा। हैदराबाद ग्रुप चरण में 14 मैचों के साथ शीर्ष पर बना हुआ है, लेकिन टीम को आखिरी चार मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। लेकिन वहीं कोलकाता की टीम लगातार चार जीत के साथ इस मुकाम तक पहुंच गई है। शुक्रवार को जो टीम जीतेगी वह मुंबई में महेंद्र सिंह धोनी की टीम सीएसके के साथ फाइनल में खेलेगी। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए punjab kesari. मैं प्रतीक, कैमरामैन जतिन शर्मा के साथ।